जब परीशियों ने उससे पूछा कि परमेश्वर का राज्य कव आएगा तो उसने उनको उत्तर दिया परमेश्वर का राज्य द्रिश्य रूप में नहीं आता हमारे प्रेवी सर्गी पिता परमेश्वर आपके चर्णों में हम लोग आए हैं बहुत धनवाद करते हैं तो वो इशू क्योंकि यहां तक आपने हम लोग को पहुँचाया जीवन की लबी आत्रा में आज शाम का समय परमेश्वर पिता आपकी उरसे मिला है इस पर आशी ती हम लोग आखरी समय से गुजरे जाते हैं हम लोग किया शक्ताब चानते हैं इसलिए बिंती करते हैं हमारे लिए आप तियों से जो संदेश है आप अपने आत्मा के द्वारा दीजिए हमारी बिंती है यह बिचार और शब्द वो भी आप तियों से दीजिए और हम लोगों को समझने वाला मन तीचे सो बिंती सुनिये धन्बाद कहन कीजिए प्रभु इशु के नाम के द्वरा से आमें तो प्यारे भाईवेशनों हम लोग आज फिर इखते हुए है प्रभु इशु मसी अपने प्रभु के आने के बारे में चर्चा करने और प्रमेशर का राज जड़ चला रहा है उसके बारे में भी तो प्रभु हमारी साहिता करें ने अब हमने क्या पढ़ा फरीशियों ने क्या पूछा प्रभु इसे फरीशियों ने पूछा प्रमेशर का राज कब आएगा यह चीज़ है तो हमारे प्रभु ने बताया कि परमेशर का राज ऐसे प्रगट में नहीं आता है परमेशर का राज तुमारे अंदर है इसका मतलब इसका मतलब यह कि पहले तो परमेशर का राज हमारे अंदर या मरश के अंदर आना चाहिए हाँ ये चीज़ है तब हमारे समझ भी आएगा फिर बाकी बातें बताने के लिए क्योंकि बड़ा भेद है है ना अब जाते हैं ना भेदू की किताब है तो पहले परमिश्टर कर आज हमारे अंदर आना चाहिए हमारे जीवन में आना चाहिए अचा एक और आद्मी को देखे आए यहन्ना तीन में आए यहन्ना रजित तीसरा अध्या उसकी तीसरी आयस पड़ी येश्टर ने उसको उत्तर दिया मैं तुस्ते सस्च कहता हूं यदि कोई नई सिरे से ना जन में तो परमेश्वर का राज्य देख नहीं सकता आँ ये क्य को आया था रात में ये निकोदिवस यहुदियों का गुरू रात में क्या पूछने आया था इसके पहले कि वो पूछे परमेश्वर जानता था क्यों आया है वो पूछने आया था कि परमेश्वर के राज्वे कोई कैसे जा सकता है इसका जवाब हारे पुछने दिया अल् नहीं से या फिर से जनन नहीं लेता है तो परमेश्वर के राज को देख भी नहीं सकता है और उसमें जा भी नहीं सकता है पांच्वी आयत पढ़िए यहन्ना तीन का पांच येश्व ने उत्तर दिया मैं तुस्ते सच सच कहता हूँ जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से ना जन में तो वे परमेश्वर के राज्ये में प्रवेश नहीं कर सकता तो कितना इंपोर्टिंट है न यह देखा अब पता रहा तो याद रहे किए परमेश्वर का राज तो पका है परमेश्वर का बचन बता रहा है परमेश्वर का राज आएगा और क्या होगा दुनिया के सब राज खतब होंगे तो यहां बर्पभू ने बताया परमिश्र के राज में एंट्री कैसे होगी वो नए जन्म के दोरा होगी है ना पहली बात तो यह उसी बात यह कि परमिश्र के राज में अगर किसी मर्श को जो पापी दर्शा में है जो उधार नहीं पाया है जो नया जन्म नहीं पाया है उसको अगर वहां पहुचा भी दिया जाए तो क्या वो वहां टिकेगा क्या वो उसको अच्छा लगेगा नहीं वो तो धर्वराज में भी वही करेगा बाइविल में लिखा है कि आगर किसी को वहाँ परमिशर पहुचा भी देता है तो क्या होगा वो वहाँ भी वही करेगा आप देखे ये शेया नभी में आते हैं ये शेया नभी का 26 वांत्याए उसकी दस्वी आयत पढ़िए ये शेया 26 वांत्याए तुस्ट पर चाहे दया भी की जाए यहवा का महात्य में उसे सूज ना पड़ेगा देखा आपने जब तक आदमी का नया जनम नहीं होता है वहाँ फिट नहीं हो रहा अश्वरा अब शराबी अगर चला गया मान दीजिए उसका शराब नहीं चूटा है उसका नशा नहीं चूटा है वह वहाँ चला गया वहाँ क्या करेगा वहाँ भी शराब नहीं चूटेगा चूटेगा याद रखिए लिखा है एक कहावत है बर्ट्स अज़ शेव पैदर फ्लॉक टुगेधर एकी प्रकार की चिलिया एकी जग ते फ्लॉक होती है अख़टे होते हैं अभी बहती है नंदन शेव के बीच में से बहती है तो क्या हुआ कुछ लोग स्टीबर में वह चड़के जा रही थी अभी किनारे से छूटा नहीं थी इस्टीवर अभी किनारे से नहीं शूता था एक आदमी दौड़ता है दौड़ते आया अरे भाई ठेलो ठेलो मेरो को भी ले लो अच्छ हे उसको ले तो लिया है इस्टीवर में फिर वह क्या देखता है अरे जल्दी जल्दी में सिगरेट हूँ जाया सिगरेट भुट आया अब यह देख रहा है स्टीवरम है जो लोग जारह है कोई अगर सिगरट पी रहे क्या तो उस effectivement आप प्रिक्रेज्ट कर सकता था क्योंकि उसको टलब लगी है सिगरट पीने की तलब है उसको लग क्या देखता है आरे कोई सिगरेट नहीं पी रहा है फिर उसके ये देखा कि यार ये लोग तो कुछ फरक टाइप के लोग मालू पढ़ रहे हैं वो क्या था कौन लोग जा रहे थे वो वो स्टीवर में प्रभू इश्यू मसी के बिश्वासी लोग उधार पाई हुए लोग चले जा रहे थ कहीं जा रहे होंगे पिक्टिक के लिए क्या मालू टाइप पास करने के लिए तो इस आदमी ने क्या देखा कि ये तो फरक टाइप के लोग बारू पढ़ते हैं उनकी बाते हैं कोई प्रभू का गाना कर रहा है कोई प्रभू की बाते कर रहा है अब उसने कहा देखा मैं क इसके बीच, अरे किन लोगों के बीच में आ गया? फिर उसने रिक्वेस्ट किया, बहुत रिक्वेस्ट किया, बोले भाईयो, मेरे को किनारे पर छोड़ दो, किनारे पर छोड़ दिया गया, क्यों, वो वहां फिट नहीं हुआ, आप ने देखा, क्यों प्रमिश्यम उसी ने बोला, निकोदिमस से, जब तक आदमी नए सिरे से पैदा ना हो, तब तक परमिश्यम के राज में को ना देख सकता है, ना एंटर कर सकता है, तक कितना जरू यह ना, जब हम लोग परमिश्यम के राज की बातें करते हैं, अगर हमारे वीश्यम ऐसे कोई प्रिभाई बेहन है, जो अभी तक जड़ा है, जो अधार नहीं है, पहले प्रमिश्यम के राज में आना है, उनके पाप शमा होना चाहिए, उनका पापी नेचर चेंज होना चाहिए, तब वो जाके परमिश्यम के राज में फिट होते हैं, गाद रखिए, आचा परमिश्यम के राज की चर्चा तो बाइबल में भरी पड़ी है, हमारे प पिता तुझे स्वर्ग में है तेरा नाम पहत्रों पहना जाए तेरा राज आए तेरा राज आए आब आरा अभी किसका राज है अगर हम बोलें कि भाई अभी किसका राज कौन कर राज अभी मनुष राज़ करने हैं और शेतान राज़ करना है मैं सोता हूँ दोसों से उपर नेशन से अभी अभी पर संसार में करीब दोसों के करीब या दोसों से कुछ ज़्यादा देश पाए जाते हैं पर इनको कौन चलाता है इनको शेतान चलाता है है ना बाइबरे में लिखा है कि देश दुष्टों के हाथ में दिये गया है पर एक टाइम आ रहा है ये ख़ता हो जाएगा है ना कहता पत्थर गिरा उसने चकना चूर कर दिया पीस डाला सब ख़ता हो गया और परमिश्व का रा जा गया अच्छा वो तो ठीक है हम लोग इन दिनों में क्या पूछ रहे और प्रभू के लोग मश्वारियों को पूरा होते देख रहे हैं उनके मन में क्या सवाल आ रहा है अरे कब परमिश्व का रा जाएगा और ये सही भी है ये सही भी है क्यों क्योंकि हम लोग तो परदेथी लोग है ये दुनिया कोई हमारा था हो राज हम दुनिया के नहीं है हम तो परदेथी लोग है हम लोग को तो परमिश्व ने अपने राज में मुलाया तो इसलिए प्रभू के लोग दुनिया में हैं उनका धन्वाद हो प्रभू का ऐसे लोगों के लिए जो बड़ी लागसा से ये जाना मांते हैं और कितना टाइम रह गया अरे ये दुनिया की रात कितनी रह गया देश के लोग अंधेरे में पड़े गया हां हां आप देखिए वो पूश रहें कितना टाइम रह गया ये शेया 21 का ग्यारा बारा पड़ दीचे ये शेया चेप्टर 21 वर्थ 11 और 12 दूमा के विशेय भारी वचन सेड में से कोई मुझे फुकार रहा है हे पहरुए रात का क्या समाचार है हे पहरुए रात की क्या खबर है पहरुए ने कहा भोर होती है और रात भी यदि तुम पूछना चाते हो तो पूछो फिर लौट कर आना यह कौन लोग पूछ रहे हैं दुनिया के लोग तो दुनिया में मस्त है उनका दिल लर रहा उनका दिल और दिमाग रात दिन दुनिया में लगा है यह कौन लोग पूछ रहे हैं यह प्रभू के लोग पूछ रहे हैं जो प्रभू से प्यार करते हैं जो उसके आगमन की ब परदेशी लोग है और दुनिया में हमारे लिए क्लेश है दुनिया में हमारे लिए बेरोध है दुनिया में हमारे दुश्मन है ऐसे लोग पूश्ते हैं लिखा जितने लोग धार्मिक्ता से जीना मांगते हैं दुनिया में वो सब सताई जाएंगे ये दुनिया में है तो य यह जानना मकते, क्या परवेशर ने, क्या प्रभू इश्यू ने, ये बात पताया कि कम आए, परवेशर का राज कम आएगा, क्या ये बात पताया है, हाँ, बताया है, आए, कहा देखे, कहा बताया है, मरकुस नौमा ध्याज में आई, मरकुस नौमा ध्याज, एक, दो, तीन उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राचे को सामर्थे सहित आया हुआ ना देख लें तब तक मृत्यू का सुआत पदाचित ना चखेंगे छे दिन के बाद येश्वर ने पत्रस और याकुब और यहना को साथ लिया और एकांत में किसी उचे पहाड पर ले गया वहां उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्तर ऐसे चमकने लगा कि यहां तक उजवल हुआ कि प्रित्वी पर कोई धोबी भी वैसा के तो जो जो बोला और जो जो किया उसके पीछे बड़े भेद छुपे हैं जाना काई के भेद छुपे हैं अरे परमेश्वर के राज के भेद छुपे हैं आप जाते ना महरकुस 13 में प्रभू शुमसी ने साथ परेबल गुए हैं साथ दिश्टानते जब चेलों ने बोल कि प्रभू आप दिश्टानतों में लोगों से काई बोलते हैं क्या बोला प्रभू ने आरे भाई वो सुनते हुए भी नहीं सुनते हुए भी नहीं सुनते हुए नहीं देखते हुए नहीं देखते हुए आम देखें मत्ती तेरा का ग्यारा पढ़िए मत्ती तेरा की ग्य वेदों की समझ दी गई है पर उनको नहीं ऐसा है तो ये जो प्रभू ने किया पहले तो प्रभू शी ने हमने क्या पड़ा मर्कुस नो में क्या पड़ा कोई कोई जहां जो खड़े है उन में से कोई कोई ऐसे है जब तक परविश्चर के राज को सामर्त रहता आया हुआ न देख लें तब तक मृतु का साथ कड़ा पीना चखेंगे क्या भेच चुपा है आने का भेच चुपा है हाँ क्यों अभी संतार में कुछ ऐसे लोग है जो मृतु का साथ नहीं चखेंगे लेकि जहां जो प्रभू ने किया इसके जारा प्रभू क्या बता रहे है ऐसा होग कब होगा च्छे दिन के बाद होगा यानि ऐसा बोलने के बाद च्छे दिन के बाद प्रभू इश्युमस्दी तीन चेलों को लेके बत्रस यहना याकूब को लेके एक उचे पहाद को चले गए मैंने बताया कि ये इसके द्वरा प्रभू क्या बताते है हाँ, अपने भीदों को बताते है तो परमीशEC सोराज 6 दिन के बाद आएगा हाँ, 6 दिन के बाद आएगा कैसे समझें भाई आरे पत्रस प्रभू के दास ने क्या बताया प्रभू के दास पत्रस बुर्ता देखो, एक बताता हूँ उससे तुम अंजान नहीं रहना, क्या बात है भई? दूसरा पत्रत, तीसरा थ्याई, आठ्वी आई परिए. दूसरा पत्रत, तीसरा थ्याई, आठ्वी आई. हे प्रियो ये बात तुम से छिपी ना रहे कि प्रभू के यहाँ एक दिन हजार वर्ष के बराबर है और हजार वर्ष एक दिन के बराबर है अब तब जहाँ छह दिन के बाद क्यों ले गया था यह पर्मेशा करा छह दिन के बाद आएगा कहां से काउट करें? आदम से काउट करें. आदम से काउट करने से क्या च्छे दिन हो गए? च्छे दिन तो हो गए. कैसे? अरे आदम से लेके प्रभू इशु मर्शी तक चार हजार सार और प्रभू इशु मर्शी से लेके यहां तक हम लोग दो हजार पार कर गए. थोड़ा प्रभू का राज हाएगा उसके बाद आप ये बात देखिए कि जब प्रभू पहाड पर चले के तो क्या हुआ रूप पतल किया उसके कपड चमकने लगए उसका चेहरा चमकने लगए और क्या हुआ वहां पर कौन कोना गए मरकुस का नौमा ध्याय आए और उसकी चोथी आयत पढ़िये और उन्हें मुसा के साथ एहलिया दिखाई दिया वैये येशु के साथ बाते करते थे ऐसा होगा हाँ जब प्रूश्यू आएंगे अब पर्मिशर का राज आएगा तो ऐसा होगा कैसा होगा अरे मुसा और अल्या आ जाएंगे मुसा किसको बताता है ? मुसा ओन लोगों को रिप्रेज्ट कर रहा है जो मर के चले गही जैसे कि पहला थित्रौश्रोणी 4 के 16 सत्रह में हमने क्या पढ़ा है भायो हम उनसे आगे नहीं बढ़ेंगे इन से जो सोग है जो हमसे पहले मसीर में सोग है तो मुसा किन को बता रहा उन्हीं लोग को बता रहा जो प्रभू के लोग सोग है पर वो वहां आगे अच्छा और एलिया एलिया किसको बता रहा अरे जिन्दा थे मरे नहीं एलिया नहीं मरा एलिया जिन्दा था एलिया उठा लिया क्या अच्छा तो छे दिन के बाद ऐसा ह भोगा, क्रवू का राज ऐसा आएगा, जो क्रवूप सो गए वो उठा जाएंगे, और जो जिन्ना है और क्रवू चार चल रहे हैं, वो उठा दिये जाएंगे, मुसा और यलिया वहां पर आ गये, हैसा था, हाँ, आपके देखा, आपके ये चुनिजे जो है ना बाइबल मे बड़ा इंपोर्टेंट है आपको मालू है कि परमेशर ने दुनिया छे दिन में मनाया, सारे यूनिवर्स को और साथ दिन आराम किया अब याद रखिए कि बाइबिल बूलती है कि परमेशर अपने लिए आराम ढूनता है हम लोग तो ढूनते है हम लोग हमेशे ही परमेशर को ये आराम मांते हैं, आशिश मांते हैं पर हम ये नि जानते कि परमेशर की भी नीद है क्या नीद है, अरे परमेशर को भी तो आराम चाहिए, तो कहा मिलेगा परमेशर को आराम परमेशर के लोगों मेलेगा तो शुरू से परमेशन क्या कर रहा परमेशन अपने लिए आराम अपने लिए ऐसे बच्चे ऐसे लोगों को ढूंड रहा है अब क्या तरके परमेशन ने क्या बोला अरे मेरे को तो सिर रखने की तीज़े नहीं आप देखें मत्ती आठ का बीस पढ़िये मत्ती आठ बाद जाय उसकी बीस मियाए पर येशन ने उससे कहा लॉम्डियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं परन्तु के पुत्र के लिए सिर धरने की भी जगा नहीं है ऐसे मालम करते हैं कि परमेशन अपने लिए आराम ठीट है काम में लगा है पहले तो आपने उत्पत्ती में पढ़ा कि काम साच्छे दिन में पूरा हो गया परमेशन ने साथ दिन आराम किया लेकिन वो आदम और हवा तो कर दिये सारा बिगार दिये शराप आ गया मिर्टू आ गई जमीन काटे रूट खटाने पैदा करने लगी अदमी का सभाव पापी हो गया जानवर जो थे मास बक्षी हो गए जंगल के जंगल सब कटीले पेड़ हो गए अरे कितना बड़ा काम हो गया तब पभू ने फिर परमेशा ने काम शुरू कर दिया बड़ा काम करता है पाप्यों को बचारा है कि फुद्बोर को बड़ा महान उधार देना है मेरा पिता काम करता हूँ जान लिखा यहन्ना पाच का सतरा पढ़िए यहन्ना पाच्वा द्या है सतरी आ है इस पर येशु ने उनसे कहा मेरा पिता अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ ऐसे हैं तो कब काम खतम होगा च्छे दिन के बाद खतम हो जाएगा तो च्छे दिन के बाद राज आ जाएगा और च्छे दिन के बाद परमेश्वर का पिश्राम आ जाएगा और हम लोग हम लोग भी वे उसी बिश्राम में प्रवेश कर जाएंगे पर यतन कर ना पुड़ेगा जा छूट जाने का खत्रा है तो उन्हें बोला यहां जो खड़े हैं मर्कुस 9 में क्या पड़ा यहां जो खड़े हैं उन मेंसे कोई कोईी जाद रखे उसके विश्र के राज में जाकर इसके सामने खड़े होने के लिए योगता चाइए हम अधार की बात नहीं कर रहा है हम लोग तो इन दोन llumن प्रवे प्रवेश करने की प्रवेश करने की प्रतिक्या अब तक है तो हमें डरना चाहिए ऐसा नहों कि तुम में से कोई जन उसे वंचित रह जाए अच्छा यादर कि एक बिश्राम तो पर्मेशन पापी को ऐसे ही देते है मत्री ग्याराट टाइस में प्रवेश मसी ने बोला आए बोच्टे बिल्लब्दमे लोगों परिश्राम करने वाले लोगों मेरे पास आओ मैं तुमको आज बिश्राम दूगा अच्छा ठीक है मैं भी आया और बहुते लोग आए अपने पापों को लेखे जब आए तो पता लगा रहे प्रवेशन ने सब उठा लिया मेरे लिए इतना दुख सहा प्रवेश आराम देखे आ अच्छा वो आराम के बादें कर रहे हैं अब ये आराम की बात हो रही है उसमें तो बिश्वास करके हम आ गए पर ये आराम जो च्छे दिन के बाद आ रहा है इसमें प्रवेश करने के लिए यतन करना पड़े का इबरानी चार की आप ग्यारवी आयत पढ़िए अतहा हम उस विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें ऐसा नहों कि कोई जन उनके समान आग्या ना मानकर गिर पड़ें हाँ कोई जन चूक सकता है अगर हम अपका काम पूरा नहीं करते है क्योंकि हम लोग को सब को कुछ ना कुछ काम दिया गया यादर कि हम लोग उद्धार पाके खाली बैठे रहने के लिए नहीं बना है बचाए गए हम लोग को परमेशर के राज के लगाओ में कुछ ना को काम है ना हर विश्वासी को काम दिया गया तो विश्राम में अगर प्रमेश करना परमेशर के राज में अगर जाना है तो हमें अपना काम पूरा करना होगा ना दस्वी आयत में क्या लिखा है इबरानी चार उसकी दस्वी आयत पर यह क्योंकि क्योंकि जिसने उसके वि कर रहे हैं जम हम देख रहे हैं कि अरे राच चला अरा पुमू का कि हम अ को स्ताइब नहीं होना चाहिए जरते और काम्ते हुए काम पूरा करो अरे भाई उधार का काम नरहां तो भाषिक के ठीक बात है लेकिन अभी पुमू के राज में जाना उसkę सामने खड़े है उसके लिये लियाकत चाहिए उसके लिए योगता चाहिए आप देखें फिलिप्पियों की पत्री दूसरा ध्याय बारवी आयत पढ़िए फिलिप्पी दो का बारा पढ़िए इसलिए है मेरे प्रियों जिस प्रकार तुम सदा से आग्या मानते आए हो वैसे ही अब भी ना केवल मेरे साथ रहते हुए और विशेश करके अब मेरे दूर रहने पर भी डरते और कापते हुए अपने अपने उद्दार का कार्या पूरा करते जाओ शायद मैंने आपको बताया च्छे हजार तो हो गए च्छे हजार ते ऊपर हो गए चौबीस साल हो गए थोड़ी समय के बाद पचीस हो जाएगा अगर प्रभूर नहीं आते हैं तो यह टाइम बढ़ क्यों रहा है कुछ लोग बोलते हैं रहे देरी हो नहीं यह नहीं मेरा पॉइंट यह है कि 6,000 6 दिन तो हो गए उस हिसाब से तो टाइम बढ़ क्यों रहा है आजे देखें दूसरा पत्रस तीसरा ध्याय नोवी आइस प्रभू अपनी प्रतिग्या के विशय में देर नहीं करता जैसी देर कुछ लोग समझते हैं पर तुमारे विशयों में धीरस धरता है और नहीं चाता कि कोई नस्टो वरन यह है कि सब को मन फिराव का अफसर मिल आजर इसलिए हाँ क्या मैं और आप अपने बच्चों के लिए अपने प्रिजयनों के लिए प्राता नहीं कर रहें क्या तो नहीं चाहिए और कई उसके बच्चे तयार नहीं है उन्होंने हुद्धार को हळा कर लिया है तेरा काम कोई पूरा नहीं हुआ प्रकाशित वार त्वास तीसरा द्याय दूसरी आइगा hav जैकि और उन वस्तूयओं को जो बाकी रहे गई हैं और जो मिटने को हैं उनहें द्रिण कर क्योंकि मैंने तेरे किसी काम को अपने परमेश्वर के निकट पूरा नहीं पाया यह कौन लोग है आरे सरदीज की कलीचिया वाद है यह परबू के लोग है लेकिन परबू क्या बोलता है यह तेरा काम पूरा नहीं हुगा तो जिसका काम पूरा नहीं हुआ क्या वो उठाया जाए या क्या उसका काम पूरा नहीं हुआ जा दो कि इसके बारे में जो हम बाते कर रहे हैं कि भुश्वाणिया तेजी के साथ पूरी हो रही है प्रभु काथपना गया बाइबिल में इसके बारे में जाएगी, कैसे चले जाएगी, वो बिश्वासी है, अभी पाप में जी रहा है, वो बिश्वासी है, अभी गर्वरी कर रहा है, वो बिश्वासी है, बेपिचार में जी रहा है, वो जाएगा, उसका काम पूरा नहीं हुआ, वो जाएगा, कैसे जाएगा, नहीं, जो तयार थ जो यहां खड़े हैं उन में से कोई कोई है ना क्या बोलती है बाइबिल जब प्रभुश्व आएगा तो दो जन खाट में एक चला गया एक छोड़ दिया गया दो इस प्रिया सो मेरे चक्की पीस रही है एक चली गई एक छोड़ दी गई दो अद्वी खेत में काम कर रहा है यह चला गया छोड़ दिया गया क्या मतलब कौन चला गया जो तैयार थे वो चले जाद रुकिए इसे जरी इपॉर्टन अच्छा फिर दूसरा सवाल या आता है या वो में सवाल परमिश्यर का राज कमाएगा उसका और कोई निशान है हाँ उसका एक निशान और भी है क् अगरा प्ति लगेगी है आप देखे ना मत्ती चौबीस का मत्ती चौबीस का बच्टीस प्रइए पर यह अंजीर के पेड़ से यह द्रिस्टांग तीको जब उसकी डाली कोमल हो जाती है और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश मकाल निकट है इस अंजीर का पेड़ सूखा पड़ा था करीक्ट दो हजार साल थे वह अंजीर का पेड़ सूखा पड़ा था फिर क्या हुआ फिर वो इसमें पत्ती निकलने की कब से शुरू हुआ कब से शुरू हुआ नाइंटीन फॉर्टी एट पे शुरू हुआ याद रखना चाहिए अगर हम बगाड़ चो रहे हैं अब पड़ू के आने की बात कर रहे हैं तो इतना हथ को आपको मालम होना चाह एक पीड़ी कुजर की करीब करीब गुजर रही है ताइम आगया जाने का अब याद रहके निशान तो बहुत से हैं क्योंकि हमारे पबू ने बताया कि नू का टाइम होगा नू का टाइम हां क्या हुआ था अरे नू के टाइम में दुनिया इसनी बढ़ गई थी आज और क्या उनके पाप बदमाशी बढ़ गई दुनिया में पाप बदमाशी नहीं बढ़ गई हाथ दर्जे की बढ़ गई है और किसी ने बताया कि नू के लोग भी होते तो शर्मा जाती है आज यहालत है ऐसे तो कही निशान है हम इनकी पर बात कर सकते हैं तो याद अब लास्ट में एक और पॉइंट आपको बताना मनता हूँ पर उसके बारे में कहा तक चर्चा करेंगे हम नहीं बोल सकती है पर आप देखिए परमेशर का राज कब आएगा डैनियल लवी निका लिए डैनियल लवी का दूसरा अध्याज निका लिए उसकी चवालिसमी पढ़िए डैनियल दो का चवालिस पढ़िए उन राजाओं के दिनों में स्वर्ग का परमेश्वर एक ऐसा राज्य उदे करेगा जो अनंत काल तक ना ठूटेगा और ना वे किसी दूसरी जाती के हाथ में किया जाएगा वरन वे हैं उन सब राज्यों को चूर चूर और उनका अंत कर डालेगा और वे सदाश फिर रहेगा आप यादर किये मुझे लगता है हो सकता हम लोग जो सुन रहे हैं शायद ये हो हम लोग के नया मानम पर जाएगा उसको थोड़ा एक्स्प्लें करने पड़ेगा कहां तक कर सकते हम ने जानते हैं पर आपको मालूब की किताब में डैनियल नभी को कहा तक पता दिया गयता है वो तो बाबूल में बंदुआ करके गया था बाबूल वर्ल इंपायर था अपने टाइम में बाबूल अपने टाइम पे विश्व सामराज था नबू करने सर के टाइम में बाबूल था बाबूल के ये डैनियल था डैनियल को जब राजा ने स्पन देखा और डैनियल ने परमिसर से प्राओता कर था कि उसके समझाया तो कहा कि बता दिया उसको बाबल से लेखिये और परबुश्य मस्यशिक के आने तक का जो परमिसर के रा जा रहा है वहाद तक बता दिया है ना बड़ी इंपोर्टेंट किताब है किसी ने बोला कि डैनियल और रेविलेशन और प्रकाशित वार्ट जोनों भर्जवारे के साथ बहुत इंपोर्टेंट किताबे हैं यहाद रखिए तो कहां से कहां तक बताया अरे राजा ने क्या देखा था सपने में पर भूल गया यह जरूरा कि बड़ा अजीब सपना देखा वे डैनियल ने बताया तूने देखा मूरत, बड़ी भरी मूरत, रे मूरत सोने की, उसका सिर सोने का था। उसकी चाती और वजाए चादी की थी उसका पेट और उसकी जागे पीतल की थी उसके लोहे, उसके पाँ लोहे लोहे देते तोर उसकी उखलिया कुछ लोहे की और कुछ मिट्टी की थी फिर क्या हुआ? एक पत्थर बिना किसी के खोदे ने उक्षरके अब मूर्ती की पैरों पर किरा और क्या हुआ? और मूर्ती को उसने चकना चूट कर लिए, सोना, चाली, पीतल, लोहा, साब, पीश टाला, भूसे के समान, खलियान के भूसे के समान उड़ गए, और वो पत्थर बढ़ा होके सारी पिट्थी पर फैल गया, ऐसा आएगा राज, हाँ, ऐसा ही आएगा राज, पर किन राजाओं के दिनों में? दस राजाओं के दिनों में, ये दस राजा कौन है? थोड़ सा थोड़ा थ्यान दीजिए, है ना? अरे बाबुल तो चला गया? नबुक, बाबुल चला गया? बाबुल के बाद कौन आया? मादी फार्थी आ गया? चांदी, चांदी, माद के पाओ इस्टरन एंड वेस्टरन यूरोप लोहे के पाओ तो भी तूट गया आप तूट के टुकड़े हो गए रोमी राज के टुकड़े हो गए पर बाइबल क्या बोलती है अद के दियों में जब रुब के आने का रहोगा या पर्मिशर के राज आने होगा तब रोम के तूटे हुए टुकड़े जोड़ जाए जोड़ गए हां हमारे टाइम में जोड़ गए अरे नेपोलिया ने कोशिश की नहीं बना और भी किसी किसी ने कोशिश किया था कि रोमी राज के तूटे हुए टुकड़ों को जोड़ा जाए एक बना जाए नहीं बना तो कब हु हो गया ना अभी आपसको क्या बोलते आपको नहीं सुना आपको नहीं वालों क्या बोलते यू नहीं बोलते यू नहीं बोलते क्या यू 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 नहीं बोलते क्या यू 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 यूनियन की पार्लेमेंट कहां पर है इस्टार्ट स्वर्ग में नहीं क्या है आथ सा क्या ए हो सकता है प्रांस हो सकता है जर्मनी हो सकता है इटली हो सकता है लग्संबर्ग हो सकता है फोलेंड हो सकता है यह दस राजा खड़े हो जाएंगे और अपना अपना पावर और अधिकार एंटी क्राइस्ट को पीड़ेंगे या रखेंगे जब हम इसराइलियों की बात कर रहे ना आप अभी बोड़ रहते ही इस्राइल में हो रहा है सब देश में के खिलाब खड़े हो रहे हैं हाँ ठीक हो रहा है आज की चीजे चली जा रहे हैं तो होगा क्या होगा यह रोमी राज जो जुड़ गया है इसमें से एक आदमी खा होने वाला जिसको बाइबिल एंटी क् है या पाप का पुरुश बोलती है या पाशू बोलती है ये क्या करेगा ये इस्राइवियों के साथ साथ साल की ट्रीटी होना है याद रखे पर हम लोग कहां तक देख वाएंगे हम ने जानते हो सकता हमारे निकल जाने के बाद होगा क्यों सी बाइबिल में ऐसा इशारा किया गया है ये आदमी जो की स्राइवियों के साथ साल की बाचा बाद लीगा उसके पहले परमेशर के लोगों को निकल जाना जाते है पर हम उसकी शिरुआत तो देख रहे हैं उस राज में से दस राज किस राज में से अरे चौत है राज में से आईए डैनियल सेवन में आईए डैनियल का सत्वा द्या में आईए उसका 2324 पढ़िये उसने कहा उस चौते जन्तु का अर्थ एक चौता राज्य है जो प्रित्वी पर होकर और सब राज्यों से भिन होगा और सारी प्रित्वी का नाश करेगा और दाप पर चूर चूर करेगा उन दस सिंगों का अर्थ ये है कि उस राज्य में दस राजा उठेंगे और उनके बाद उन पहलों से भिन एक और राजा उठेगा जो तीन राजाओं को गिरा देगा अच्छा दस राज किसमस से निकलेंगे अरे चौते राज में से चौता राज कौन था अरे रोमी राज था तो टुकड़े हो गएते लेकिन वो टुकड़े हमारे समय में जोड़ गए उन्होंने यूर्बरेंद यूनिन बना लिया उस ने एक पार्लिमुन बना लिया उसने एक सिका बना लिया उनकी एकी पालिसी है तो अब टाइम आ गया और इसन में से एक आदमी खड़ा होगा जिसको एंटिक्राइस बोलते हैं वो क्या करेगा वो इस्राइलियों के साथ साथ सान की ट्रीटी बाज़ेगा आप देखें पचीस में आए पड़िये मतलब डैनियल साथ का पचीस पड़िये और वे परम प्रधान के विरूद बाते कहेगा और परम प्रधान के पवित्र लोगों को पीस डालेगा और समय और व्यवस्ता को बदल देने की आशा करेगा वरन साड़े तीन काल तक वे सब उसके वश में कर दिये जाएंगे ऐसे है अच्छा तो मैंने बोला कि डैनियल और प्रकाशित वाक्त में अज़ के बारे में बताया है परमिशर का राज कर आएगा हमने क्या देखा हमने देखा डैनियल दो के चवालिस में उन राजाओं के दिनों में परमिशर के राज खड़ा करेगा जो बागी सब राज्यों को चूर चूर कर देगा और वो युगान युगवने रहेगा वही है परमिशर का राज गिन राजाओं के दिनों में अरे रोम के अंदर से जो टूटे टुकड़े हैं जो जाएंगे पर उसमें से दस राज खड़े होकर एंटी क्राइस चो का आप पढ़िये बारा और तेरा जो दस सिंग तूने देखे वे दस राजा हैं जिनोंने अब तक राज्ये नहीं पाया और उस पशू के साथ धड़ी भर के लिए राजाओं का सा अधिकार पाएंगे यह सब एक मन होंगे और वे अपनी अपनी सामर्थ है और अधिकार उ इस राज में से अरे चौता राज रूमी राज लोहे वाला जिसके टुकड़े हो गए थे पर टुकड़े हो गए थे हमारे सामरे में जुड़ गए फिर क्या हुआ इस में से दस राज खड़े हो जाएंगे क्योंकि पशू खड़ा होने वाला एंटी क्राइस के बारे में ह ये बालको तुमने सुना मसी का फिरोदी आने वाला कब से बात हो रही है भाई फिर ये क्या करेगा ये इस्राइलियों के साथ बाचा बाद लेगा लेकिन ये पबु के खिलाफ के लड़ने को भी आएगा हाँ प्रकाशित 17 का आप पढ़िए चवद्वी आए वे मेमने से लड़ेंगे और मेमना उन पर जै पाएगा क्योंकि वे प्रभू का प्रभू और राज़नाओं का राज़ा है और जो बुलाए हुए और चुने हुए और विश्वाशी है वे उसके साथ हैं और वे भी जै पाएंगे हो सकता है कि आप मेंसे कईयों को ये चीज़ नहीं मालू पड़े लेकिन आप रात ना करिए प्रभू ये समझाईए क्या चीज़ है ये आपका राज़ लिखा है बचल में इस दस राज़ाओं के दस ताइम में आपका राज़ा जाएगा क्या वो दस राज़ा खड़े हो होने वाले होने वाले खड़े होने वाले और ये अभी खड़ा होने वाला है कहा से ये रोम से खड़ा होगा ये क्या करेगा ये इस्राइलियों के साथ बचा बंदेगा अभी आपने देख रहे हैं कि इस राज़ जो है संकट में है अभी तो मुसल्मान देश उसके होने वाले है ना, उसमने जो कमला हैरिस है, इस्राइल की मदद नहीं गरेगी, ऐसा, हाँ, तो कौन मदद करेगा, है ये आन्मी खाओगा, ये आन्मी क्या करेगा, ये ये तो साथ साल की बाचा मैं दिलाँगा ना राज गाजा दिलाँगा और तुम्हारे लवानों वगरा दिलाँगा इफराद है के नीचे का हिस्टा जितना सप्ता के लिए बहुतों के संग द्रिण वाचा बांधेगा परन्तु आदे ही सप्ता के बीतने पर वे मेल बली और अन बली को बंद करेगा और कंगूरे पर उजाडने वाले घ्रिणित वस्तुएं दिखाई देंगी और निश्चे ही ठनी हुई बातों के समाक्त होने तक प पड़ा रहेगा अहां किती दूर है यह कोई दूर नहीं है बता रहा प्र क्या हम लोग वहां तक देख पाएंगे मुझे नहीं लगता है क्योंकि बाइबल बोलती है कि एंटी क्राइस के ख़ड़े होने के पहले प्रभू के लोग निकल जाएगी हां फिर यह क्या करेगा यह बाचा बादेगा यह बाचा बादेगा प्रॉमिस करेगा पर क्या करेगा हफते के बीच में मैंने साड़े तीन साल के बाद यह इसराइलियों को सताने लगेगा अभी हमने क्या पड़ा कंगूरे पर घिर्नित वस्त में दिखाई देंगी हारे प्रभूश्यों ने क्य क्या बोला यहुदियों को मत्ती 24 का 15 क्या बोला प्रभुश्य ने मत्ती 24 का 15 कि इसलिए जब तुम उस उजाड़ने वाली घ्रत वस्तूओं की जिसकी चर्चा दामियल भविश्य दक्ता के द्वारा हुई थी पवित्र स्थान में खड़ी हुई देखो जो पड़े वे समझ फिर क्या करना आगे पड़ी है तब जो यहुदियों में हो वे पहारों पर भाग जाएं तब खिलनी त्वस्तु क्या है अरे मूरत है किसकी एंटिक्राइस अपनी मूरत बना के इनके मंदर में रखेगा तब इनको समझ में आएगा रे ये मस्या नहीं है ये तो गलत आत् अब याद रखे इस्ट्राइलियों को बचना है इस्ट्राइलियों का संकट का समय आ रहा है इस्ट्राइलियों का संकट का समय मसल्मान अरब देशों के दोरा नहीं होगा इस्ट्राइलियों का संकट का समय एंटिक्राइस के दोरा होगा वो हिटलर से भी ज्यादा मार दे सट राइगा इस्राइलियों का संकक्ड का समय आ रहा है आप देखिये जनमी matar की जाहिए हूँ- में होगा परन्तु वे उससे भी छुड़ाया जाएगा अब याद रखे ये इस्राइजी लोग इनको परमिश्ट 2000 साल के बार लाया है क्या ये अभी प्रभू इश्यू को मानते हैं नहीं मानते हैं फिर अरे ये आदमी खा होगा तो बोलेगा ये है मसिया रियाद दिला रहा है मंदर बनवा रहा है ये हमारा मसिया आ गया लेकिन जब उसने मूरत बनवा के खड़ी की तो आरे ये तो गलस आदवी है अब याद है कि इन्लों को बचना है परमिश्ट का काम कब तक पूरा नहीं होगा परमिश्ट का काम जब तक पूरा नहीं ह होगा जब तक इबराहीम इजाक याकूब के वंश के लोगों धायर नहीं पाते हैं हम्म हमारे परूब ने क्या बताया उस समय इतना भारी कलेश होगा जब से दुनिया वानी तब से नहीं हुआ उन लोग के लिए आप देखें मत्तिज चौबीस का 21 पड़ी क्योंकि उस समय ऐसा भारी कलेश होगा जैसे जगत के आरंब से ना तो अब तक हुआ और ना कभी होगा देखा आपने जिसको वो मसिया करके माने थे वो क्या करेगा मारने लगेगा इनको उसका प्लान है सारे यहुदियों को खत्म करो लेकर नहीं वो बचाए जाएगे फिर क्या करेंगे वो रोएंगे मन फिराएंगे अरे हाए हाए अरे जकरिया हारा का दस पढ़िये ना जकरिया बारा का दस मैं दाउत के घराने और यरुशलेम के निवासियों पर अपना अनुग्रह करने वाली और प्रातना सिखाने वाली आत्मा उंडेलूंगा तब वे मुझे ताकेंगे अर्थार जिसे उसने भेदा है और उसके लिए ऐसे रोएंगे जैसे इकलोते पुत्र के लिए रोते पीरते हैं और ऐसा भारे शो करेंगे जैसा पहलोते के लिए करते हैं नu sleep ये है तब ये जेयतून पहड़ पर उतने घंगा हम लोग के लिए बात है उरे को बादाल पर जाना है तो मेरा point क्या है कि क्या ये चीजे आगई आगई अगर ये सवाल पूछा जाए पर्मिर्शा कराज क कभ आ JEंगा तो हमने आज तीन बातों को देखा क्या छे दिन के बाद आएगा फिर क्या देखा जब अंजीर के पेड़ में पत्ती निकलेगी तब आएगा फिर क्या देखा आरे जस राजा जब एक हो जाएगे तब उनके टाइम में आएगा कौन से राजा अरे जोर्व के अंदर तो कितना टाइम रहे हम लोग क्या ये सब देख पाईगे ना है अरे रेपचर के बाद की कई भाशवानीatures पूरा होना है पर क्या हम लोग वहां तक रहेंगे हम लोग वहां तक रहेंगे पर मेरा पॉइट हुरे है तो हम लोग फिर ही बातों के बारे में बात करेंगे तो पगु अपने बच्छन तो राशी दीजिए तो पगु अपने बच्छन के लिए उमिद करता हूं कि बोतों को इस बच्छन के द्वारा एक जागरुती और एक रिवाइवल आया होगा और उमिद करता हूं कि यह जो भी आपने सुना है दूसरों के साथ भी अपने परिवार में रिष्टेदारों में और अपने भाई बंडों में जरूर आप बाटेंगे क्योंकि समय कम है, हम इस दुनिया में रहने के लिए नहीं आये हैं, हम वहां रहने के लिए आये हैं, जहां प्रभू रहता है, तो इसलिए अगले बुदिवार इसी समय में फिर से हम मिलेंगे, सबसे निविदन है, आप ज़रूर दूसरों को भी बताईए, अगले समवार, उसका जो डेट आएगा, अगले समवार का बता सकता हूं, साथ तारिक, हम फिर से मिलेंगे, साड़े साथ से साड़े अट, एक ही घंटा होगा, आप भी जुडिये, दूसरों को भी आप प्रोचसान कीजिए, क्योंकि प्रोचसान करने से क्या आप दूसरों क को भी तयार कर रहे हैं, तो उस प्रभू के आगमान की तयारी दिले, और प्रभू इसका आशिश आपको दोगा, आप भी जुडिये, दूसरों को भी बोले, और कोशिश करें कि बहुत लोग जुड़ने का, जुड़ सके आपके द्वारा, सिर्फ आइसानी की मैं है, दूसरों को भी जुड़ने का, और किसी को कोई सवाल है, इस विशे में, तो आप पूछ सकते हैं, हम आपको पांच मिट का समय देते हैं, किसी को कोई भी सवाल है, तो आप पूछ सकते हैं, किसी को कोई भी सवाल है, तो आप पूछ सकते हैं, और से मैं निवेदन करता कि पूछने हैं पूछने पूछने वाला है तो लोगों का बोलिया सिस्टर सुन रहे हैं लेकिन जो बिलिब करते हैं वो तो और भी पजल में पढ़ेंगे ना सुर तो उनको तो रियालिटी तो मालूम नहीं हो जाएंगे कि उनको आना है लेकिन आटिक्राइस आने के बाद में तो उनके उपर भरोसा करेंगे वो तो यह तो पूरा एक व्यूशन हो गया पजल हो जाएंगे पीपल जितने भी दिलिब करने माजे है तो मैं सरसे कुछना चाहती ह आपका सवाल यह है कि जब आन्टिक्राइस आएंगे तो वो लोग जो बचेंगे वो कंफूशन में रहेंगे वो लोग कैसे बच सकते हैं ना उनको कैसा पता चले उनके प्ताइस करें न फिर अन्टिक्रैस के आला थोके के साथ नहीं है उसके बहुत तो एक तो इस्टाइजी धोका खाएंगे तुनिया के लोग भी दोका खाएंगे ग्योंगी में नहीं है तुसरा त्रस्शा जोटी नौई आते हैं नहीं है तोट जिखेंगी को इस लोने डूसरा अध्याय नौव अच्ट भाएन उमा पढ़िये पिए अगर अन्म्यूट नहीं कर पारे कोई भी पर सकते हैं दूसरा तेस्टोनी दूसरा द्धाय ना हुआ अच्छा दूसरा द्यार नो यार्ट येस ब्रदर उस अधर्मी का आना शैताम के कार्य के अनुसार सब प्रकार की जूटी सामर्थे और चिन और अधुत काम के साथ और और आगे पढ़िए दस्मियाए और नाश होने वालों के लिए आध्धरम के सब प्रकार के धोके के साथ होगा क्योंकि उन्होंने सत्य से प्रेम नहीं किया जिस से उनका उद्दार होता आपने दका उन्होंने सत्य को नहीं माना तो भाइबरी की बोलती है परमेशन दें उसके भीच में दोके बाले को भेजा जो विश्वास करेंगे और ना शूम लेकिंट पने में पसक्राइब लोगने का ब्हु को भागना पड़ेका कई यह कोई अंडर्गांड होना पड़ेगा इस बात आता है अब इस्राइली करेंगे कई इस्राइली शतर्ख मेशक और अबिद्रगों के समान नहीं मानेंगे कि अले मर जाना पड़े मर जाना पड़े अच्छा है कि अगर एंटिक्राइब के छाप लिया तो वो स्कानातार पीरा में चला जाए यह होने वाला है याद रहे कि अटिक्राइब काफी लोगों को दोगा देखा इसमें कोई शक नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है कि अभी होगा पीश में जब आप चाहते हैं आप देखते हैं मैंने उनको भी देखा इनको जिन्होंने पड़कों की छाप नहीं ना उसकी मुरत की पूजा की थी वो जी हुटके हजार साल तक राज़ करते रहे जाता है अब छूटे हुए जो बिश्वाकित हैं वो कहां तक जाएंगे क्या वो नंबर से स्टम के ताइम तक जाएंगे यह वहां तक नहीं जाएंगे तो बाइबल बोलती है वो ना शुटाएंगे पर मैं नहीं सबस्ता हूं वो फर्मेशन के लोग है इसलिए उसके पहले उसको भी या तो जुम्या साथी कर जाना है तो लड़ाई में मर जाए इस प्रकार से हो तो हम यह मिटिंग और आगराइज कर रहे हैं ताकि लोग जागरित हो सके और उस आंटिक्रेश्ट अने तक आंटिक्रेश्ट के इसलिए तो हम कि मीटिंग और और आपके पास दो काम है एक है आपने आज जो सुना आप जितनों को भी आपके उनको बताईए यह संदेश और उनको भी जोड़िए ताकि हमारे तरफ से आपके तरफ से जिम्मधारी पूरी हो जाएगी कि हमने उनको बताया क्योंकि प्रभू प्रभू का वचनों से बाग करेगा और कोई बीद का खाने से दो का काने से बचना है और सुमवार हमें जुदना है अपने आपको हम जाजना है और जागता है और किसी को कोई सवाल है पोच सकते हैं प्रेज लॉड मैं सबसे पहले अंकल का धन्यवाद करती हूं मैं आज जुड़ी हूं और अच्छानक से मेरे हाट में प्रभू ने डाला और मैं सच में बहुत ब्लेस हूई हूं कि यह मेरा सवाल था कि जो एक एक काफी समय से मैं वो डून रही थे कौन होंगे अब क्या भी भी वो लोग जीवीत है वो मेरा सवाल था और अंकल ने जो बोला कि हाँ उस टाइम परमेश्व येश्व ने बोला था कि जो लोग अभी भी जीवीत है तो उसमें आपको क्या पती वो मैं प्रभू का धन्यवाद करती हूं आज मुझे वो सवाल का सटिपाइट जवाब मिला और मेरा सवाल यह है कि जो एक लाख चवाली सजार इस्राइली के बारे में बात करा है बाइबल के अंदर जो लिख रखा है वो जो अंकल ने बोला कि जो इस्राइली लोग बचेंगे और वो जो मन फिराएंगे वो वो है यह आपने जो पूशा है ना प्रकाशित सात्में अध्याई में इनकी गिंती दी गई जाते हरे गोत्र विख में से बारा बारा हजार एक लाख चवाली सजार यह इस्राइलियों में से हैं जो जैवन स्राइब के लोग बोलेगे जो एंटी के खिलाफ हैं यह लोग यह पर जीवन में जाएंगी लेकिन अगर कोई इस्राइली पशू की शाप लिता है तो वह ना आश विडाएगा मतलब जो बात हुई है जो अभी आपने बताया कि जो इसराइली लोग है जो जैसे कि प्रभू के लोग चले जाएंगे फिर बाद में जो एंटी क्राइस्ट आएगा और उसके बाद में जो इसराइली रहे गए है वो वो लोग है यह वो लोग है जो पूछा वही लोग है जो एंटी क्राइस्ट के समय में वह इसराइली लोग मापे उस समय में थे रहेंगे ओके रहेंगे यह लोग यह लोग आंटिक्रैश्ट को नहीं जुकेंगे और यह बच जाएंगे हैं फ्रेज़ लॉट प्रेजराइज वाले बताईए जूडिये वहुत सारे हमारे पास confusion है और हम इतने बिजी है हमारे रोज की जिंदेगी में इसके लिए समय लिकालना या सोचना हमार पास उतना टाइम है अगर विचार भी आता तो जवाब धूरते धूरते समय और साल लिकल जाते हैं इसलिए सबसे निवेदा ने नंबर निवेदा ने हाथ जोड़ के आप द हैं पूछिए कि से कोई सवाल है है पूछिए अगर सवाल नहीं है तो हम रात्ना के और दम चलेंगे किसी वह सवाल है कोई प्रशन है जो फ्रभू में मर जाते हैं भाई ने सवाल किया वो कहा जाएंगे पहले क्या पुछा एक भाई ने सवाल किया कि जो फ्रभू में पहले मर जाएंगे वो कहा जाएंगे जितने लोग जो हैं जो पहले ही मर जाते हैं वो पहले कहा जाएंगे भाई हमने क्या देखा परवत के उपर मुसा आ गया और एलिया आ गये और पहला ठेटलोनी चौथा ज्याए सोला सतरा क्या बोलता है कि जो हम ते पहले सो गए वो और हम जो जिन्दा है हम तो सब पादलों में मिलेगे बबू के साथ अगर जो है जो पहले मर जाएंगे उनका आत्मा कहा जाएगा पहले कहा जाएगा अंकल वो यह पूछना चारी है अगर समझे अभी कोई प्रभू में सो गए है तो उनका आत्मा कहा जाके रहेगा वो स्वर्ग जाएगा कहीं और रहेगा भाई भाई बिल बोलता है अत्मा प्रभू के पास चले जाएगा आत्मा हाँ तो हमारे बिश्वाती भाई जब बुजर जाते हम दो क्या बोलते महिमा में प्रभू ने उठा लिया प्रभू के पास जाएंगे तो भाई समझता नहीं कोई बात नहीं को हमको पूछ करके बताओ को यह मीटिंग में जुड़े क्यूंकि आप सबको सवाल होते हैं क्यूंकि सब को उसकी ज्यान नहीं होता है इसलिए प्रभू ने प्रभू के दास अना जी के जॉंसन अंकल को अभी तक इना इतने उमर 87 उनका उमर है अभी तक प्रभू रखा क्यों ताकि ऐसे जो भी सवाल है उसका उत्तर हम सब को मिले यह तभी होता है जब हम ऐसे मीटिंगों में ज समजाता और गार किसी को को सवाल अ कि अगर कि अगर किसी के पास कोई सवाल नहीं है अ अगर कि शरत बट अंकल है, हम उनसे निवेदन करते हैं, कि वो बाइद परी, तो मैं निवेदन करता हूं, कि हमार बीच में बाइश्वन सिंग है, वो कातना करें, और बेनेडिक्शन जी के जॉनसन अंकल देंगे. जी, मेरी आवाज आ रही है? आ रही अंकल. आ रहा है? आ रही अंकल, आ रही अंकल. प्रवाज आ रही आ रही है, आ रही आंकल, आजूना है देरा है. कि जी, अंकल. एश्वन थे अंकल एश्वन लगता कुछ नेटवर्क का प्राबलम होगा तो मैं निवेदन करता हूँ कि Harrison Solomon अंकल रातना करें और बेनेडिक्शन जी कें जॉन्सन अंकल Harrison Solomon अंकल अंकल निवेदन करता हूँ अंकल जी करता हूँ अब डाइ एश्वन से अन्लाइन आयता है दिभी जियू उनका पास अचै 달ि आप कर सकते हैं कि जिस अश्वन्स आरा हो षजन कुछ नेटबक प्रावलम है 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 रिसन अंकल आप कीजिए ने पैरे जी ते सचे विश्वाश्यों परमेशर इसाम के समय आपके चर्णों में आकर आपको दन्वत करते धनवाद देते हैं समय के लिए संगती के लिए जो आपके दास बाइजी के जाओं सान ने बहुत सु आपको प्रेख लिए और कैसे बताय कि पत्रस में दूसरे पत्रस में तीसरे और जुसके ऑठ वे फद में चारो तरफ से घिरा वा और और वह उनको राज इने के वादा करेगा such तुरीली राज की और उन्ख उत्थ हो तरुक अपने उद्धार को वर्काउट करने के लिए आप हमारी साहता करें इसलिए आप सुने और ग्रहन करें आमें अब हमारे पिता प्रमीशन का प्रेम प्रभी श्मर्षी का शुग्रहु ऊरपुईत रातमा की नीठी गहरी सभागीता हमारे साथ प्रभु के लोगे साथ आज सिरलेगा युगान युग होती रहे आमेन आमें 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 आमें